नमस्कार मैं हूँ आशी स्त्री पाठी आपके साथ और रुकरेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का गौालियर से बड़ी खबर नगर निगम कर्मचारियों की बड़ी लापरवाही शहर में उफन रहे सीवर पारशद देवेंद्र राठोर ने खुद सीवर चैंबर में उतर क सफाई की बीजेपी से पारशद हैं देवेंद्र राठोर और देवेंद्र राठोर ने निगम पर लापरवाही बरतने का आरोप लगाया सीवर के कारण आसपास के घरों में भी पानी घुस रहा है और तस्वीरें हम आपको दिखाएं यहां पर देखें यह देवेंद्र कर उन्होंने सफाई की सांकेतिक रूप से नगर निगम को यह दिखाने के लिए कि काम करने की आउशकता है और सीवर उफन रहे हैं सीवर चैंबर में उतर गए बीजेपी पारशद और घरों में घुस रहे पानी को लेकर उन्होंने शिकायत की और आरोप लगाया कि नगर पारशद देवेंद्र राचोर हैं जिन्होंने खुद सीवर चैंबर में उतर कर साफ सफाई की और बीजेपी से पारशद देवेंद्र राचोर हला कि अभी ये सफाई क्या अब निगम तक ये मैसेज जाएगा ये भी देखने की बात होगी और चूकि ये जो तस्वीर ये सफाई कर्मचारी नहीं है ये सफाई करवाने वाले निगम पारशद हैं लेकिन पारशद ने आरोप लगाया है ठीक तरीके से काम न करने का और ये गौालियर से तस्वीर हैं सामने आई शीवर शैंबर में उतर कर बीजेपी पारशद ने सीवर के अंदर भरे गंदे पानी उफन रहे पानी को निकाला और उसके जो ब्लोकेजिज हैं उन्हें खोलने का विकाम विप्रयास करते नजर आए गौालियर से ये तस्वीरें सामने आई है और बिलासपुर में बीएड दिग्री धारी टीचर भरती की अभियर्थियों को हाई कोर्ट से बड़ा जटका लगा है दर असल असिस्टेंट टीचर भरती प्रक्रिया में बीएड डिग्री धारी उम्मिद्वारों की नियुक्ति को निरस्त करने का आदेश दिया है राज्य सरकार कुछ सब्ताव में नई चैन सूची जारी करने का आदेश दिया गया नई चैन सूची में दियलेड अभ्यर्थियों को मौका देने के लिए कहा गया है उमेश हमारे सयोगी जुड़ गए हमारे साथ उमेश अभ्यर्थियों के लिए ये तो बड़ा जटका है आधार क्या कुछ बना इसका? पूरे मामले को उठाया था कि जब डीएट के लिए पहले थे प्रैमरी स्कूल के टीचर या आसिस्टेंट टीचर के लिए उमिदवारी की गई है तो उसमें बीएट के डीगरी धारियों के अधिकार कैसे होगा इस पूरे मामले को लेकर हाई कोड में सुनवाई हूई और यहां थी राज्य सरकार को सहथ सब्ता के भीतर पुनर निरिक्षन चैन सुची जारी करने के निर्जेज भी दिया है फिलाल एक बड़ा फैसला है और इस फैसले के बाद से यह चुकि 29 फरवरी को यह फैसला सुरक्षी रखा था जिस पर आज आदेज जारी हुए जी लेकिन अभी इसमें कुछ राहत की उम्मीद है क्या आगे कोई आप्शन इन अभियर्थियों के लिए दिखाई दे रहा है देखें राजे सरकार के नियम अनुसार ही यहाँ पर बीएड और डीएड की जो है उम्मीदवारी की जाती है जोकि डीएड के उम्मीदवारों के लिए असिस्टेंट टीचर याने की प्रैमरी स्कूल तक की जो है क्या आगे कोट के लिए कोई रास्ता खुला हुआ हाई कोट से क्या आप सुप्रीम कोट जाने की तयारी कर सकते हैं अभियर्थी अभियर्थियों के उपर है कि ये इस पूरे मामले को लेकर वो अपने वकिलों के माध्यम से क्या सुप्रीम कोट जाएंगे ये उनका तरक होगा लेकिन कहीं न कहीं एक बड़ा विकल्प उनके पास है विकल्प है उनके पास चलिए बहुत शुक्रिया हमेश आपका इस पूरे मामले पर जानकारी देने के लिए और बढ़ते आगे राइपूर से कहम खबर आपको बताते हैं डिप्टी सीएम अरुन साव का सचिन पाइलेट पर तंस सचिन पाइलेट के 36 गड़ के दौरे पर बोले अरुन साव सचिन पाइलेट राजस्थान सम्हाल नहीं पाए 36 गड़ में आने के बाद भी क्या करेंगे इस लोग सबाचुनाव 36 गड़ के प्रभारी की जिम्मधारी दी गई है सचिन पाइलेट को और सचिन पाइलेट अब अरुन साव के निशाने पाइलेट जी तो राजस्थान सम्हाल नहीं पा रहे हैं राजस्थान में उनकी क्या इस्थिती है फिर 36 गड़ में क्या करेंगे आकर सचिन पाइलेट जी तो राजस्थान समाल नहीं पा रहे हैं राजस्थान में उनकी क्या इस्थिती है फिर शत्तिर गड़ में क्या करेंगे आकर आकाश उकला हमारे सयोगी जुड़ गए हमारे साथ बात करेंगे उनसे आकाश च्छतिर गड़ के प्रभारी के जिम्मेदारी सचिन पाइलेट इस तरह से समाल रहे हैं और उनकी जिम्मेदारी को लेकर बीजेपी अब शक जाहिर कर रहे है अरुड़ साव का ये बयान एक बड़ा और गहरा तंस है उनके लिए जी बिल्कुल देखे तीन चड़ों में 36 गड़ में चुनाव होने हैं और लगातार केंद्री नेताओं के दोरे होने हैं दोनों पार्टियों के बड़े नेताओं का यहां आना है बीजेपी ने अपने 40-45 को की सूची भी जारी कर दिया किंद्री मंत्रे अमिस्सा प्रधान मंत्रे नरिन मोदी का दोरा लगबग तैया हो गया अन्य नेता आने वाले हैं तो इस पर ही चर्चा के दोरान जो है उप मुखे मंत्रे ने यह बात कही कि कॉंग्रेस उपर तंज्य कसा और उन्हें कॉंग्रेस के प्रपारी सचिन जानकारी नहीं दिया वहीं उनके नेताओं को लेकर भी अभी तक जो दोरे को लेकर भी किसी तरीके से जानकारी नहीं आई है लगतार जिस तरीके से बीजेपी चुनावा प्रचार कर रही है उनके नेता एक एक करके आ रहे हैं अरुन साओं ने यह भी इस पश रूप से कहा कि कांग्रेस के कोई भी बड़े नेताओं की सुईकारता नहीं है विधान सभा के दौधान भी वही चीज़े देखी गई तो लोग सभा में निस्थी तोर पर वो चीज़े नजर आएगी लोग किसी भी तरीके से उन्हें सुईकार नहीं कर रहे हैं सायद इसलिए 36 गड़ के प्रभारी है और समय समय पर आते रहते हैं तो ऐसे में इससे पूरो भी वो आय हुए थे और बैठक लिये थे लगातार बैठकों का दौर चला था रणनीती बनी थी तो जल्द ही अभी चुनाओं से पहले जो प्रतम चरण के चुनाओं आगाश आपके पाता हैं केदार रुपता हैं बीजेपी प्रवक्ता हैं केदार जी बहुत स्वागत है आपका सचीन पाइलेट को जिम्मेदारी दी गई है अरुन साब जी कह रहे हैं कि वो राजिस्थान तो समाल नहीं पाए 36 गड़ में क्या करेंगे हो सकता है सर वहां क कि हार का अनुभव यहां काम आजा है उनके नहीं देखिए एक्चुली सचीन पैलेट जी पर कॉंग्रेस खुदी सवाल उठाते रही है कि वो गहलोत की सरकार को गिराना चाहते हैं बाजबा से बिले हुए हैं तो सचीन पैलेट पर कॉंग्रेस नहीं कभी परोसा नहीं कि कि यहां कारेकरता कॉंग्रेस के कारेकरता सचीन पैलेट पर विश्वास नहीं कर रहे हैं तो निश्चित रूप से जो माननी हमारे मंद्री जी अरुन साओ जी ने कहा है वो कदन करते हैं कि राजस्तान में कुछ नहीं कर पाए चातिस घड़ में क्या करेंगे और पूरा जो मुझे ऐसा लगता है कि राजनीती में एक विश्वास की परंपरा होती है कारेकरता हमने नेता पर विश्वास करते हैं और सचीन पैलेट को तो पहले ही नकार दिया वहां गैलोच जी ने राजस्तान में कहां उनकी सुनते थे तो चतिस घड़ में बला यहां कौन सुन ने वाला है तो निश्चित रूप से इसले कांग्रेस का कोई भी रास्ती है नेता चतिस घड़ में आने तयार नहीं है क्योंकि सब को मालूम है यहां जब भी प्रचार करने यहां के नेता जा रहे हैं तो मत आता उन्हें उल्टे पाउं खदेड दे रहे हैं यहां पर किस के सुनवाई नहीं क्योंकि अनेक नेता अब जेल में हैं और कोई बेल पे हैं सभी ने मिलकर चतिस घड़ को लूटा है कांग्रेस के नेता जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं कांग्रेस पार्टी से उनसे बात कर लेते हैं धरनजे जी बहुत स्वागत है निउस सेटीन प आपका और जो बात अभी आपने सुना किदार जी कह रहे थे अरुन साव जी का बयान भी आपने सुना का वो कह रहे हैं कि राजिस्तान में कुछ नहीं कर पाए यहां क्या कर पाएंगे अभी सब चुनाव एकदम अपने पीक पर आ गया है पहले चरण की वोटिंग बहुत है और राजीस्तान में वो उकमुक मंत्री भी रहे हैं उणके दाइस हो था और जीवा नेता है जिवा उनके कार एक अनभव को उनके राइन के राधिक उनभव को ले कर उनके लोगविता को ले कर उने 6-1 जिम में जाज़ी गई हैं अरुन साव जी को तचीं पालेड जी पर टिकाटिक पढ़ी पढ़ने करने पर लें खुद के किरिवान में जागना चाहिए घड़ी के पेंडूलम की तरा इस्थिती है अरुन साव जी कि ना सो तंगच्छन की इस्था बन पाएं तो अपने को देखना चाहिए कि वह बी दो कुछ वन्त्री हैं उनको इस प्रजे और सिर्फ जूट बोलते हैं और कांग्रेस के नेता आते हैं नरेंद्र मोदी सरकार की जो पोल खुलने काम करते हैं जो इनकी नगामी को बताते हैं तो समझ में आता है ना वही सवाल वही था कि वो कब आएंगे निता चुकि सचिन पाइलेट का आना वो निताओं के साथ अपके अधिकारियों के साथ मीटिंग्स होती है लेकिन वो बड़े निताओं के आमद कब होगी ये जिम्मेदारी तो संभवत है सचिन पाइलेट पर ही होगी कि वो बड़े निताओं को लाएं ताकि कारे करताओं का होसला बढ़े कांग्रेस पार्टी अपने प्रोग्राम के अनुसार काम कर रही है और अभी नामांकार के परक्रिया जारी तो नेशी तब हमारे बड़े निताओं भी 36 गर आएंगा और कांग्रेस गारेंटी को बताएंगा और की जारी है तेज गर्मी को देखते हुए NSUI ने ये मांग उठाई है आपको बदा दे कि राइपुर DEO को NSUI ने ग्यापन सौपा है NSUI की स्कूल का समय बदले जाने की मांग के पीछे जो कारण है वो ये कि अब गर्मी बढ़ गई है तेज गर्मी के चलते समय की स्कूल के सम और ममता राजिवार हमारी सयोगी जुड़के मारे साथ है ममता ग्यापन सौपा गया है स्कूल के समय की सारणी में बदलाव के लिए बिल्कुल देखे अगर हम बात करें तो इस वक्त मैं यहां पर खड़ी हूं आपर करें चालीस से चालीस बीज़ीं के बीच अब हर दिक होता है तो उसकेब रहा है तो फिलाल मौसम भाग का कहना है कि पिछले साल के अपैक्शा इस बार गरमी जादा अप्रेल में ही जो है और यही वज़े है कि सबसे ज्यादा दिक्कत जो होती है वो स्कूली जो बच्चे हैं उनको हो रही है कई जगे ऐसे हैं जो रूटीन टाइम पर ही स्कूल चल रहे हैं और जिस तरह का टेंपरेचर हैं उनकी तबियत बिगड़ने की आशेंका लगातर बनी हुई है एक्जाम से लगातार बच्चों के चब रहे हैं तो उसके टाइमिंग को बद्लाओ को लेकर एसफिया ने जिरा सिक्षा दीकारी को ग्यापन सौपा है और ये कहा है कि इसकी टाइमिंग को लेकर बदला कि आजार मौसम अगर बाथ कर तो मौसम विभाग भी लगातार अलर्ट कर रह कि यह जरूर है कि पिछले 24 गंटों में प्रदेश में कई जगा पर हलकी फुलकी बारिश भी हुई है लेकिन यह जो बारिश होती है वो रहात देने वाली नहीं होती बलकि उमस को बढ़ाती है और सुबह अगर हम बात करें तो टेंपरेचर और भी जादा बढ़ जाता है ज पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ पंडित भया न कोई धाई आखर प्रेम का पढ़े सुपंडित होई कबीर का ये दोहा अकसर लोगों को प्रेम की प्रती जागरू करने के लिए आपने कहते सुना होगा लेकिन जबलबुर में एक ऐसे नेता जी हैं जो इस कहावत इस दोह को लोगों के जीवन से जोडने का प्रयास कर रहे हैं लोग सबाद चुनाव में इसी कहावत के धाई आखर यानि धाई अक्षर के नाम से पार्टी बनाने वाले प्रत्याशी भी मैदान में हैं जिनका नाम धाई अक्षर का है आई आपको मिलवाते हैं संसकारधानी के सनो प्रत्याशी से जिर्व प्रत्याशी का ही नाम नहीं है बलके उनकी पार्टी का भी नाम है। धाय अक्षर का सही नाम राकेश सूनकर है जो जवलपोर्ट से लोकसभा चुनाव की उमिद्वार है। जनाब इसे पहले बारा चुनाव लड़ चुके हैं, कई बार जमानत भी जबत हो चुकी है, छे बिधान सभा चुनाव, एक महा पौर और अब छटवी बार लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। इनकी सोच अलग है, कारिश्यली अलग है, इनका कहना है कि वे चुनाव सिर्फ लोगों को जागरूप कर ले की लड़ते हैं, प्रचार प्रसार और पैसों का उप्योग पत हो, साथ ही कहते हैं कि जो पांच साल काम करते हैं, उन्हें प्रचार की जरूरत नहीं। इनका लक्ष देश में चुनाव प्रणाली में सुथार लाना है, ताकि चुनाव में पैसों का बोल बाला ना हो। और यही बजह है कि वो चुनावी मैदान में आते हैं, लेकिन ना तो पैसे खरच करते हैं और ना जनता से बोट मांगने के लिए जाते हैं। मतलब इनका संदेश है कि जो नेता काम करता है, उन्हें पैसे खरच करने की जरूरत और बोट मांगने की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि उन्हें जनता खुद बोट करती हैं। कवरधा चिले में पोंडी के से पंडरिया तक बनी, सड़क की हालत बहुत खराब हो चुकी है, जिसकी वज़े से इस सड़क पर चलना बहुत मुश्किल हो गया है। सड़क खराब होने की वज़े से यहां आए दिन हाथ से हो रहे हैं, यहां गन्ने से लदे ट्रैक्टर के पलटने के आए दिन मामले देखने को मिलते हैं। सब्सक्राइब हो गड़े बने हुए हैं, बारिस में जैसे तैसे लोगों ने इस रास्ता सावग मन किया है, और हलकी बारिस होने पर यह मार्ग पूरी तरह से जाम हो जाता है, जिसके द्वारा जो रोड जो है दोनों तरफ से उखाड के बनाया जा रहा है, और इसमें नि सब्सक्राइब कर कलेक्टर एक्षिन मोड में आ गए है, कलेक्टर ने जाच की आदेश दिये, दरसल पिछले दिनों कलेक्टर पीडियस दुकानों के आचक निरिक्शन के लिए निकले थे और ज़रान पीडियस दुकानों की बोरियों में कम चारव पाया गया जिसके बाहन के लिए उन्हें अपना काफिला रुकवाया और उन्होंने घायल को अस्पताल पहुँचवाया आपको बिता देए ये वो तस्वीर हैं जब हादसा हुआ उसके बाद यहां से विजय शर्मा का काफिला गुजर रहा था और उन्होंने रुक कर उनकी मदद दिया बॉलिवुड एक्टर शान, मिश्रा और अभिनेत्री दिपशिखा नागपार उनकारिश्वर पहुँचे और उनकारिश्वर जोतिरलिंग भगवान के दर्शन के पूजा आर्शना की मैं श्रीव शंभु का भग्त हूं और देवभुमी से ही हूं मैं उत्रा घंसे तो बाबा के दारगा हमेशा अशिरवात बनावा है और बना रहेगा बाबा के दरवार में आने के बाद तो मतलब सब मगन हो जाता है एकदम हर हर महादेव और दिल को बहुत शान्ती मिलते और काफी टाइम से मैं इस दर्शन के लिए प्लान कर था कुछ ताइम पहले ही मैं एंपी के दूसरे छेतर में शूटिं कर रा तो तब से मेरा प्लान लेकिन आप जैसे पापस ज्योति लिंक के दर्शन कर रही है और मैं खंडवा में प्रोग्राम के लिए आई तो जैसे मुझे पता चला हूँ गारेश्वर और ममनेश्वर महारा जाएं तो कैसे मैं दर्शन नहीं करूं मतलब नहीं करूं तो मतलब मेरा लास है वावा के च चीते के दीदार हुए चीता देकर परे चक्का फीरो मांचेत हुए और दमोह टाइगर रिजर्व में बागूं के घूमने का एक वीडियो सामने आया दरसल बादफगर से यहां दो टाइगर लाए गए हैं और उन्हें लाकर यहां जंगल में छोड़ा जा रहा है चीता बजाज़ टाइगर में, रे पां क्या जह रोज़ागर अवेजागर जिस्टानर से दिदाऴर